वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 23 जुलाई को मोदी 3.0 का पहला बजट पेश किया। इसमें सीतारमण ने कई अहम उत्पादों पर टैक्स बढ़ाने और घटाने का ऐलान किया है। आइए जानते हैं बजट में इन ऐलानों के बाद किन चीजों के महंगे होने और किन चीजों के सस्ते होने का अनुमान है। सबसे पहले जानिए बजट में ऐलान के बाद कौन सी चीजें होंगी सस्ती। Cancer से जुड़ी तीन दवाओं पर कस्टम ड्यूटी हटाई गई। एक्सरे ट्यूब और फ्लैट पैनल डिटेक्टर पर भी आयात शुल्क हटाया गया। मोबाइल फोन और पार्ट्स पीसीबी और मोबाइल फोन चार्जर पर कस्टम ड्यूटी पंद्रह फीसदी घटी। पच्चीस आवश्यक खनिजों पर सीमा शुल्क नहीं। सोलर सेल और सोलर पैनल के निर्माण की वस्तु पर टैक्स में छूट। सोने और चांदी पर सीमा शुल्क घटाकर छह फीसदी किया गया। ज्वेलरी सस्ती होंगी। प्लेटिनम पर सीमा शुल्क घटकर अब छह दशमलव चार फीसदी हुआ। लेकिन अब आपको बताते हैं कि किन चीजों के लिए चुकानी होगी ज्यादा कीमत। पीवीसी फ्लेक्स बैनर का आयात करना महंगा होगा। कुछ दूरसंचार उपकरणों का आयात महंगा होगा। आधारभूत कस्टम ड्यूटी 10 प्रतिशत से बढ़ाकर 15 प्रतिशत की गई। मेक इन इंडिया के तहत देश में बने सस्ते घरेलू उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए सरकार का ऐलान। एक साल से ज्यादा तक रखे गए इक्विटी निवेश महंगे होंगे। टैक्स 15 प्रतिशत से 20 प्रतिशत किया गया। एक साल से ज्यादा रखे गए शेयर महंगे होंगे। टैक्स 10 फीसदी से बढ़ाकर 12.5 प्रतिशत किया गया। अमोनियम नाइट्रेट पर आयात शुल्क 10 फीसदी बढ़ाया गया। खुद से नष्ट न होने वाले प्लास्टिक महंगे होंगे। आयात शुल्क 25 फीसदी बढ़ाया गया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।